एक बात तय है कि इन 4 चरण के चुनाव में ही हम लोग बहुमत पार कर चुके हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS PR और मैं हूं आपके साथ खुश सिंह। Chirag Paswan ने विपक्ष पर एक बार फिर से तंज कसा है। वो ये कह रहे हैं कि इंडिया अलायंस जीत ही नहीं सकती है, उनमें एकजुटता ही नहीं है। क्या कुछ कह रहे हैं Chirag Paswan, आप खुद सुनिए।
बनती है तो हम बाहर से समर्थन देंगे।
<laughs> इन लोगों में कौन किसको समर्थन दे रहा है, पहले तो आप उन्हीं के खिलाफ चुनाव लड़िएगा, हाँ, और उसके बाद उन्हीं को समर्थन देने की बात कीजिएगा। ये विरोधाभास नहीं है तो और क्या है। बार बार हम बोल रहे हैं कि इंडिया अलायंस की नीति ही क्लियर नहीं है, इन लोगों की नीयत ही क्लियर नहीं है। एक आम आदमी पार्टी है जो दिल्ली में congress के खिलाफ, congress के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है और पंजाब में उन्हीं के खिलाफ चुनाव लड़ रही है। ममता बनर्जी जी जिनके खिलाफ चुनाव लड़कर जीत कर आएंगी, जीतने के बाद उन्हीं को समर्थन देने की बात कर रही हैं। तो ये भानुमति का कुनबा नहीं है तो और क्या है। किसी के कोई नीति नहीं है, किसी की कोई नीयत नहीं है, किसी की कोई विचारधारा नहीं है। सबको महत्वाकांक्षा है कि एक दूसरे का गला काटकर कैसे हम सत्ता के समीप पहुंच जाएं। हकीकत है देश की जनता ये तमाम बातें देख रही है। देश की जनता ने बटा हुआ विपक्ष भी देखा है और प्रधानमंत्री जी के नामांकन और हर मंच पर एनडीए की एकजुटता भी देखी है। ऐसे में 1% का कहीं भ्रम नहीं है। हम लोग 400 के लक्ष्य को बहुत सरलता से हम लोग पार कर रहे हैं। 4 चरण के चुनाव हो चुके हैं, 5वें चरण के लिए परसों के बाद नामांकन बंद हो जाएगा। एक बात तय है कि इन 4 चरण के चुनाव में ही हम लोग बहुमत पार कर चुके हैं। अब उसके बाद जितने आगे के 3 चरण हैं उसमें एनडीए अब अपने प्रदर्शन को कितना और बेहतर कर ले, लड़ाई उसकी है, बहुमत के पास है।
सुना आपने किस तरीके से Chirag Paswan ने इस पर अपना बड़ा बयान रखा और कहा है कि इंडिया अलायंस बस एक दूसरे का गला काटती है। आप एनडीए के जनसभा में देखिए, हमारे मंच पे एकजुटता दिखती है, एकता दिखती है। हमारे प्रधानमंत्री भी जहां भी रोड शो किए, एनडीए के सारे नेता वहां मौजूद रहे, लेकिन विपक्ष का ऐसा कोई नेता नहीं है जिसमें लड़ाई ना हुई है, आपस में ही भिड़ जाते हैं। तो 4 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से सत्ता में आएंगे और सरकार बनाएंगे। इसको लेकर Chirag Paswan ने बड़ा तंज कसा है। ऐसी खबरों के लिए बने रहे NEWS PR के साथ।